Hello friends, मैं हूं doctor Rujuta Rajguru, gynaecologist, Akot district, Akola, Maharashtra से। और आज हम बात करने वाले हैं फॉलिक एसिड के बारे में। जी हाँ, pregnancy में फॉलिक एसिड का क्या महत्व है आज हम ये जानने वाले हैं। बहुत से कपल्स या महिलाओं को पता होता है जो pregnancy प्लान कर रहे हैं या फिर प्रेग्नेंट है कि उन्हें फोलिक एसिड की टैबलेट्स या सप्लीमेंट्स लेनी होती है, राइट। तो डिटेल में आज हम जानने वाले कि ये इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, राइट। जिन्हें नहीं पता कि फॉलिक एसिड लेना होता है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि एक्चुअली फॉलिक एसिड है क्या, then इसके क्या फंक्शंस हमारे बॉडी में होते हैं, ये pregnancy प्लान करने के कितने दिन पहले से आपको लेना है, आपको कब तक इसे लेना चाहिए, अगर इसकी डिफिशियंसी यानी कि हमारे बॉडी में फॉलिक एसिड की मात्रा कम हो जाती है तो आपके बच्चे में क्या क्या विकलांग हो सकते हैं, और कौन से लोगों में फॉलिक एसिड डिफिशियंसी अगर है यानी कि कौन से रिस्क फैक्टर्स है, अगर ये रिस्क फैक्टर्स उन लोगों में है या उन महिलाओं में या कपल्स में है तो आपको ये जो मैं विकलांग बताने वाली हूँ, डिफेक्ट्स या एनॉमलीज बताने वाली हूँ जो फॉलिक एसिड डिफिशियंसी में होती है, ये उन लोगों में या उन लोगों के बच्चों में ज़्यादा होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो ये कौन से रिस्क फैक्टर्स है, सो इस वीडियो को आपको एंड तक ज़रूर देखना है अगर folic acid in pregnancy के बारे में आपको ईच एंड एवरीथिंग जानना है तो। सो, सबसे पहले फॉलिक एसिड ये क्या है? तो फॉलिक एसिड जैसे कि carbohydrates, proteins, vitamins, fats, minerals, ये इतने सारे न्यूट्रिएंट प्रोडक्ट्स है, उसमें से विटामिन या विटामिन जिसे हम कहते हैं, ये folic acid B complex vitamin आता है, उसमें से भी बी नाइन विटामिन है फॉलिक एसिड, राइट। तो दो प्रकार के मोटे मोटे दो प्रकार के विटामिन्स होते हैं। एक होता है fat soluble vitamins A, D, E और के। ये फैट सोल्यूबल विटामिन्स है, ये चर्बी में डिपॉजिट होते हैं और जैसे हमारे बॉडी को रिक्वायरमेंट होती है उसमें चर्बी में से निकाल के ये बॉडी फंक्शंस के लिए यूटिलाइज़ किया जाता है। Then इसके बाद में वाटर सोल्यूबल विटामिन्स होते हैं बी और सी, राइट। ये हमें रोज़ लेने होते हैं, ये चर्बी में डिपॉजिट नहीं होते, इसलिए हमें ये डाइट में से, फूड में से ये रोज़ लेने होते हैं। उसमें से ये बी नाइन विटामिन होता है फॉलिक एसिड, जिसे हम pregnancy में सुपर विटामिन भी कहते हैं। इसे सुपर विटामिन क्यों कहते हैं ये मैं आगे बताने वाली हूँ। तो फॉलिक एसिड का हमारे बॉडी में क्या फंक्शन होता है कि ये नए सेल्स बनाने में मदद करता है। जैसे कि ब्लड सेल्स होते हैं, blood cells R B C यानी कि रेड ब्लड सेल्स बनाने में मदद करता है। अगर इसकी डिफिशियंसी होगी तो माँ में खून की कमी हो जाएगी, फोलेट डिफिशियंसी एनीमिया हो सकता है। Then brain cells बनाने में ये फॉलिक एसिड का बहुत ही अच्छा रोल है। मस्तिष्क की कोशिकाओं को नए से बनाने में फॉलिक एसिड का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है। Then इसके बाद में डी एन ए और आर एन ए, जो जेनेटिक मटेरियल होता है हमारा, ये डी एन ए और आर एन ए बनाने में भी फोलिक एसिड का अच्छा रोल होता है। तो pregnancy में क्या होता है, माँ की रिक्वायरमेंट तो होती ही है, साथ ही में बच्चे की भी रिक्वायरमेंट, बेबी की भी रिक्वायरमेंट काफ़ी बढ़ जाती है। तो अगर ऐसे में फोलिक एसिड डिफिशिएंसी आपको रहती है तो आपको क्या क्या विकलांग हो सकते हैं ये मैं आपको बता बताऊंगी अभी। तो जो फोलिक एसिड डिफिशिएंसी में न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट्स बहुत कॉमनली देखे जाते हैं। अब ये न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट्स क्या होते हैं, जैसे pregnancy ठहरती है, एम्ब्रियो, जिसे बेबी को जब अर्ली स्टेज में हम कहते हैं मेडिकल लैंग्वेज में, उसे हम एम्ब्रियो कहते हैं, एम्ब्रियो या फिर एम्ब्रायो। तो एम्ब्रियो जब बनता है तब फोर टू सिक्स वीक्स के अराउंड, pregnancy के जो फोर टू सिक्स वीक्स होते हैं लगभग, तब बच्चे की न्यूरल ट्यूब फॉर्म होती है। और ये न्यूरल ट्यूब में से क्या बनता है, जो ऊपर का एंड होता है न्यूरल ट्यूब का, उसमें से ब्रेन बनता है, राइट, और जो बाकी का पार्ट है वो स्पाइनल कॉर्ड बनता है। तो न्यूरल ट्यूब नॉर्मली क्लोज होनी चाहिए, क्लोज होती है। अगर ये न्यूरल ट्यूब ओपन रहती है, जो कि फोलिक एसिड डिफिशिएंसी में रह सकती है, तो ये अगर ऊपर के साइड ओपन रह जाती है तो उसे हम anencephaly कहते हैं। वो बच्चे में anencephaly होगा, मतलब ब्रेन सही तरीके से डेवलप नहीं होगा, पूरी तरीके से ब्रेन नहीं डेवलप होगा, राइट। Then आधा पार्ट होगा, आधा ब्रेन और आधा स्कल। नीचे का स्पाइनल कॉर्ड अगर ओपन रहता है तो उसे हम spina bifida कहते हैं। उस उस बच्चे में spina bifida नाम की विकलांग या एनोमली हो सकती है। तो ये एक मेन मेजर प्रॉब्लम है कि अगर फोलिक एसिड डिफिशिएंसी है तो ये प्रॉब्लम हो सकती है बच्चे में। अगर नीचे से क्लोज नहीं हुआ तो spina bifida होगा, वर्टिब्री फ्यूज नहीं होगी, जो स्पाइनल कॉर्ड है, स्पाइनल कॉलम है वो बाहर आ जाएगा। तो ऐसे में जैसे ही बहुत से बार डिलीवरी के बाद कुछ दिनों में बच्चे को सर्जरी लगती है, या फिर लॉन्ग टर्म लेग पैरालिसिस हो सकता है, डेवलपमेंटल प्रॉब्लम, माइलस्टोन सही तरीके से नहीं होंगे, और भी न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम्स उस बेबी में हो सकते हैं। anencephaly का जो बच्चा होता है, एक तो पेट में ही गुजर जाएगा, मौत हो जाएगी, या फिर डिलीवरी होने के कुछ देर बाद वो बच्चा बच्चे की मौत हो जाएगी। सो ये दोनों भी अनॉमलीज बच्चे के लिए या प्रेग्नेंट महिला के लिए अच्छी नहीं होती है। Then second thing है क्लेफ्ट लिप या फिर क्लेफ्ट पैलेट, यानी कि बच्चे का ओठ, बहुत से बार देखा गया है कि बच्चे के ओठ फटे हुए होते हैं, राइट। एक ओठ फटा हुआ होता है जिसे हम क्लेफ्ट लिप या फिर पैलेट, अगर ये ऊपर का जो हमारे मुंह का पार्ट है वो दो, जनरली जब बेबी डेवलप होता है तो दो पार्ट्स फ्यूज़ होके एक चीज़ बनती है, तो ये दोनों का फ्यूजन नहीं हुआ तो ये होगा, तो बच्चे को डिलीवरी के बाद तुरंत दूध नहीं पीते आएगा और कुछ उसको बच्चे को आगे चल के सर्जरी लगेगी, एक चीज़। The next thing, बच्चे को एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट हो सकता है। एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट मतलब फॉर एग्जांपल ये हार्ट है, Heart के चार चैम्बर्स होते हैं। ऊपर के जो चैम्बर्स होते हैं उसे हम एट्रियम, एक रहा तो और दो रहे तो एट्रिया, राइट और लेफ्ट एट्रियम, राइट और लेफ्ट वेंट्रिकल, राइट। ये नीचे के वेंट्रिकल्स है दोनों और ऊपर के एट्रियम है। तो नॉर्मली बच्चा जब डेवलप होता है तो यहाँ पे होल होता है और ये होल क्लोज हो जाता है, बट फॉलिक एसिड डेफिशिएंसी में ये होल जो है हार्ट में वो क्लोज नहीं होगा, यानी कि एट्रियल ये सेप्टम है, दो एट्रिया के एट्रियम के बीच में ये जो पर्दा है उसे हम सेप्टम कहते हैं। तो अब ये सेप्टम में डिफेक्ट आ गया है, ये क्लोज होना चाहिए था बट ये क्लोज नहीं हुआ, इसलिए एट्रियल सेप्टम डिफेक्ट उस बच्चे में हो सकता है। Then उसके बाद में प्रीमैच्योर बर्थ होगा फॉलिक एसिड डिफिशिएंसी में, low birth weight L B W, ये क्रिकेट वाला एल बी डब्ल्यू नहीं है, ये मेडिकल टर्म है, low birth weight babies. Then miscarriage या एबॉर्शन के चांसेस भी काफ़ी बढ़ जाते हैं डिफिशिएंसी में। और कुछ स्टडीज़ में ये भी देखा गया है कि pregnancy कॉम्प्लिकेशन जैसे कि पी I H या प्रेगनेंसी इंड्यूस्ड हाइपरटेंशन या प्री क्लैम्पशिया, यानी कि जो बी पी बढ़ने का खतरा होता है वो फॉलिक एसिड डिफिशिएंट जो महिला है उनमें ज़्यादा होता है। Then अगला सवाल आता है कि आपको ये फॉलिक एसिड जो लेना होता है ये कब से लेना चाहिए। तो pregnancy प्लान करने के तीन महीने महीने पहले से आपको फॉलिक एसिड सप्लीमेंट्स या टैबलेट्स लेनी चाहिए, या फिर कम से कम एक महीना पहले, क्योंकि जैसे कि मैंने बताया है आपको कि जब हमें हमारा प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव आता है, बहुत से महिलाओं को पता भी नहीं होता है एक या दो हफ्ते या तीन हफ्ते ऊपर होने तक के कि वो प्रेग्नेंट है। तो एक्चुअली जैसे कि मैंने कहा था कि फोर टू सिक्स वीक्स के अराउंड ये न्यूरल ट्यूब फॉर्म हो जाती है। तो इतने जल्दी अगर न्यूरल ट्यूब फॉर्म हो जाती है तो नो डाउट pregnancy प्लान करने के पहले से ही फॉलिक एसिड की मात्रा आपके बॉडी में सही होनी चाहिए। तो अगर आप pregnancy प्लान कर रहे हो तो फॉलिक एसिड का जो रिक्वायरमेंट होता है वो चार सौ माइक्रो माइक्रोग्राम पर डे होता है। pregnancy में ये छह सौ माइक्रोग्राम हो जाता है। जब आप प्रेग्नेंट हो तो डेली आपको छह सौ माइक्रोग्राम कम से कम फॉलिक एसिड आपके बॉडी में जाना चाहिए, इसीलिए आपको सप्लीमेंट्स दिए जाते हैं। अगर प्रीवियस हिस्ट्री ऑफ मिसकैरिएज या एबॉर्शन है तो कम से कम एक हज़ार माइक्रोग्राम या उससे ज़्यादा फॉलिक एसिड आपको मिलना चाहिए। और अगर आपको प्रीवियस हिस्ट्री है न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट्स की, यानी कि spina bifida या anencephaly जैसे आपको जिसकी वजह से एनोमली की वजह से, विकलांग की वजह से आपका एबॉर्शन किया गया था, अगर आपको ऐसे प्रीवियस pregnancy में हिस्ट्री है तो चार हज़ार माइक्रोग्राम पर डे इतनी रिक्वायरमेंट आपको लेनी होती है। सो विद डॉक्टर्स एडवाइस आपको ये फॉलिक एसिड सप्लीमेंटेशंस लेनी चाहिए। सो नो डाउट अभी ये तो हमें पता चल गया है कि pregnancy प्लान करने के कम से कम एक महीना पहले या तीन महीना पहले से भी आप लेते हो तो वेल एंड गुड। और कब तक लेना चाहिए तो pregnancy at least twelve weeks तक आपको फोलिक एसिड लेना चाहिए। इवन आप सेकंड ट्राइमेस्टर और थर्ड ट्राइमेस्टर में फोलिक एसिड लेते हो तो कोई हार्म नहीं है, बट कम से कम ट्वेल्व वीक्स ऑफ pregnancy तक के आपको फोलिक एसिड लेना चाहिए।
Then किन लोगों में ये जो न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट्स है या जो भी बच्चों में विकलांग है, फोलिक एसिड डिफिशिएंसी अगर है तो ये ज़्यादा होने के चांसेस होते हैं। अगर आपको खुद को या आपके हस्बैंड को न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट की बचपन में हिस्ट्री थी या हिस्ट्री है, आपके या आपके हस्बैंड के फैमिली में अगर न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट्स की हिस्ट्री है तो आपके बच्चे में भी होने के चांसेस थोड़े से बढ़ जाते हैं। अगर आपको प्रीवियस pregnancy में आपके बच्चों को न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट की हिस्ट्री है तो इस बार भी चांसेस बढ़ जाते हैं। इसीलिए तीन महीने या कम से कम एक महीने के लिए अगली बार अगर आप pregnancy प्लान करते हो तो आपको फोलिक एसिड लेना चाहिए। Then अगर आपको डायबिटीज़ है तो चांसेस काफ़ी बढ़ जाते हैं, या फिर एंटी एपिलेप्टिक थेरेपी पर आप है, यानी कि मिर्गी या फिर एपिलेप्सी के लिए जो दवाइयाँ आपको शुरू है उन लोगों में भी ये न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट कॉमनली देखे जाते हैं अगर फोलिक एसिड डिफिशिएंसी है तो। या फिर एच I we patients में जो एंटी रेट्रोवायरल थेरेपी पे है, अगर ये कैटेगरी में आप हो और आपको फोलिक एसिड डिफिशिएंसी है तो आपको आपके बच्चे में ये विकलांग होने के चांसेस काफ़ी बढ़ जाते हैं। सो, ये थी folic acid in pregnancy के बारे में ए टू जेड जानकारी फोलिक एसिड के बारे में। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो आपके फ्रेंड्स में भी इसे ज़रूर शेयर कीजिए ताकि ये नॉलेज उन तक पहुंच सके और उन्हें भी इस वीडियो का इस वीडियो से फ़ायदा मिल सके, because after all sharing is caring. और ऐसे ही हेल्थ रिलेटेड इन्फॉर्मेशन के लिए इस चैनल को विद बेल बटन सब्सक्राइब करना न भूलें।